गाइस विनय this side. ये हमारा PREPOSITION का पार्ट सेकंड है। आप लोगों को पता है हमने 32 क्वेश्चंस plinth to paramount exercise के सॉल्व कर लिए हैं। अब हम इसको कंटिन्यू करते हैं, तो चलिए वीडियो को देखते हैं भाई, ठीक है। हाँ जी, तो पहला क्वेश्चन हम लोगों के आगे आता है, he was debarred to attend the monsoon session of the parliament. मैंने आप लोगों को हमेशा बताया मेरे भाई कि जो आपका ये फिक्स्ड PREPOSITION होता है यही इंपॉर्टेंट है। PREPOSITION में ज़्यादा से ज़्यादा आपको अमोंग, बिटवीन इनके ऊपर आ सकता है, मगर आपके PREPOSITION का जो फिक्स्ड PREPOSITION पार्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि प्रिवेंट, प्रिवेंट अपने साथ फ्रॉम लेता है, ठीक है। वैसी डिबार, डिबार भी अपने साथ क्या लेता है, फ्रॉम लेता है। और इनके बाद आप यूज करते हैं क्या, इनके बाद आप यूज करते हो जेरेंड फॉर्म, मतलब जो नाउन है, नाउन आपका क्या होता है मेरे भाई, नाउन आपका आईएनजी वाला होगा। जैसे कि मैं बोलूं यहाँ पे ही वॉज डिबेट, तो मेरा यही एरर है, यहाँ पे टू हट जाएगा, डिबार के बाद फ्रॉम आ जाएगा और इस अटेंड में मैं आईएनजी लगा के अटेंडिंग कर दूंगा, तो मेरा आंसर क्या बनेगा, he was debarred from attending, ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई हम, he will have to await for the result as the management is on strike. मैंने बोला he is waiting for me, तो भाई वेट के साथ फॉर आता है मगर अवेट के साथ फॉर नहीं आता, क्योंकि अवेट का मतलब ही होता है वेट फॉर, ठीक है। तो अवेट के साथ आप फॉर यूज नहीं करते, आप बोल सकते हो he is awaiting me, he is awaiting me मतलब he is waiting for me, तो अवेट के साथ कभी भी फॉर यूज नहीं होता, एरर है यहाँ पर, ठीक है। प्रिवेंट के साथ फ्रॉम आएगा, डिबार के साथ फ्रॉम आएगा, refrain R E F R A I refrain के साथ भी फ्रॉम आएगा, ये बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट है ही शुड रिफ्रेन टू, भाई रिफ्रेन के बाद टू नहीं, अभी बताया रिफ्रेन के बाद फ्रॉम आता है और फ्रॉम के बाद जेरंड आएगा तो एसोसिएटिंग हो जाएगा, ये आपको पता होना चाहिए। बी पार्ट में एरर रहेगा। अभी तक हमने तीन चीजें सॉल्व कर ली हैं, ठीक है। आओ नेक्स्ट देखते हैं, हम आगे देखते हैं, आ जाइए ध्यान से देखो, थोड़ा जूम कर देते हैं वीडियो को और अच्छे से देखते हैं। नेक्स्ट है, क्या रहा है भाई, the songs of the old movies are worth listening to. मेरे भाई हमेशा ध्यान रख लो कि लिसनिंग, कि लिसनिंग के बाद टू आता है, लिसनिंग अपने साथ टू लेता है और टू के बाद ऑब्जेक्ट लेता है, ठीक है। वर्थ लिसनिंग टू के बाद, वर्थ लिसनिंग के बाद टू नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा? अगर टू आना है, टू लगाना है अगर आपको, तो टू के बाद यहाँ पे ऑब्जेक्ट होना चाहिए, कोई ऑब्जेक्ट तो है नहीं, इसलिए टू भी हटाओ। तो ध्यान ऐसे याद रख सकते हो कि अगर वर्थ लिसनिंग के साथ टू लगाना है तो ऑब्जेक्ट आना चाहिए, अगर टू, अगर टू के बाद ऑब्जेक्ट नहीं है तो टू हटा दो, वर्थ लिसनिंग टू नहीं लेता, ये चीज ध्यान रखो आप। नेक्स्ट है मेरे भाई, it should be obvious to you that if you persist, persist हमेशा अपने साथ फिक्स PREPOSITION इन लेगा, परसिस्ट इन बॉदरिंग हिम। लिख लो, नोट कर लो, प्रिवेंट, रिफ्रेन, डिबार, फ्रॉम लेंगे, लिसनिंग टू लेगा, वेट फॉर लेगा, परसिस्ट इन लेगा, गिल्टी ऑफ लेगा, एक्यूज ऑफ लेगा, डिफर फ्रॉम लेगा, एडमिट टू लेगा। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए बिल्कुल, ठीक है ना। अगर आपको नॉलेज के लिए बोलना हो कि he is good at something, मतलब आपको बोलना हो कि वो इंग्लिश में अच्छा है, तो आप हमेशा बोलो गुड एट इंग्लिश, ठीक है। बोलो मैथ्स में अच्छा है तो बोलना गुड एट मैथ्स। मेरे भाई ये चीजें ध्यान रखना काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, ठीक है। आओ देखते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट क्या है हमारा यहाँ पर, तो ये परसिस्ट के साथ तो इन आ जाएगा, मैंने बता दिया। नेक्स्ट है आई सर्टेनली डिफर विद, बस यहीं रुक जाओ मेरे भाई, आगे तो पढ़ना ही नहीं भैया। डिफर अपने साथ फ्रॉम लेता है, डिफरेंट अपने साथ फ्रॉम लेता है, विद की जगह पे आ जाएगा क्या, फ्रॉम आ जाएगा, ठीक है। कल हमने पार्ट ए किया था, आज पार्ट बी कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए, दोनों पार्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है he had a suspected, suspected fracture so he was admit. मेरे भाई हमेशा ध्यान रखो, एडमिट प्लस में टू PREPOSITION आएगा अगर किसी जगह की बात हो रही है। जैसे बोलो he was admitted to jail, jail की बात हो रही है तो प्लेस की बात है इसलिए टू आएगा। हॉस्पिटल की बात है टू आएगा, स्कूल जा रहा है तो टू आएगा, go he was going to school, school जा रहा है तो भी टू आएगा। ध्यान रखना जब भी प्लेस की बात हो तो एडमिट गो अपने साथ टू PREPOSITION लेता है, ठीक है। और एक चीज और ध्यान रखना, कभी भी गो, अराइव, रीच, कम ये वर्ब दिख जाए, आप ध्यान रखना इनके बाद कोई PREPOSITION नहीं आएगा अगर, अगर आपका होम वर्ड लिखा हुआ हो। वैसे तो एडवर्ब भी बोल सकता हूँ मैं, एडवर्ब बनेगा, बट आप ऐसे ध्यान रखो कि अगर गो, अराइव, रीच, कम दिख रही है वर्ब, तो होम अगर वर्ड दे रखा है तो होम से पहले कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा। ये क्वेश्चन भी अभी आपको मिलेगा। पहले ये वाला देख लेते हैं, he had a suspected fracture, fracture so he was admitted into नहीं प्लेस है, to the hospital. If you put your heart to it you will be a winner. ये तो एक इडियोमेटिक फ्रेज है, put your heart into it, into it, कि भैया put your heart into it. मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, पूरे दिल से पढ़ा रहा हूँ, तो भैया पूरा एफर्ट डाल के पढ़ा रहा हूँ। तो अगर आप अपना पूरा एफर्ट डाल के काम करोगे तो you will be a winner. ये चीज ध्यान रखना, if you put your heart into it you will be a winner. ये आपके 40 हो गए हैं मेरे भाई, आप लोगों को बिल्कुल ध्यान से सारी चीजें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है he walk 10 miles by foot, वो 10 मील चला बाय फुट नहीं, जब भी आप पैदल चलना है तो हमेशा बोलते हो ऑन फुट, ठीक है। और अगर बाय लगाना तो आप बोलो बाय वॉकिंग, ऐसे बोलो। तो हमेशा आप ऑन फुट यूज कर, यूज करते हो जब आप चलते हो, चलना बताना हो, बाय फुट कुछ नहीं होता, ऑन फुट होता है। He is good dash in mathematics but his friend is not. भैया अभी बताया था, ये देखो यहाँ पे मैंने भी आपको बताया है, कहाँ गया, हटा दिया लग रहा है मैंने।
या मैंने भी आपको बताया था, मैंने हटा दिया यहाँ से, क्या हटा दिया भैया, गुड। गुड के बाद अगर आपको बोलना है कोई किसी सब्जेक्ट में अच्छा है तो गुड के साथ आप एट यूज करोगे। गुड के साथ क्या यूज करेंगे हम, एट यूज करेंगे। नेक्स्ट है those who are in power have to be sensitive. Sensitive के बाद हमेशा फिक्स PREPOSITION टू आएगा, ये आपको पता होना चाहिए, आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सेंसिटिव के साथ टू आता है, सब्सक्राइब के साथ टू आता है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। Which newspaper do you subscribe for, नहीं subscribe to. We thought that the train will be late but it arrived exactly on time. जब भी कोई चीज पूरे अपने समय पे हो, जैसे मैं बोलूँ 10 बजे की ट्रेन है तो भैया मैं 10 बजे पहुँच पाऊँ ना पहुँच पाऊँ, ट्रेन तो 10 बजे चली जाएगी। तो उन चीज़ों को आप यूज़ करते हो किससे, ऑन टाइम से, ऑन लगाते हो, तो आपका इन टाइम नहीं ऑन टाइम हो जाए, ऑन टाइम। डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता, सभी को मालूम है। इंस्पाइट के साथ ऑफ आता है, डिस्पाइट का मतलब ही होता है इंस्पाइट ऑफ। तो despite repeated warnings he touched the live electric wire and was electrocuted, उसको भैया बहुत तेज शॉक लग गया था, तो डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आएगा। नेक्स्ट है it is my pleasure to congratulate you. Congratulate हमेशा अपने साथ फिक्स PREPOSITION ऑन लेगा, कॉन्ग्रेचुलेट समबडी ऑन समथिंग, तो congratulate you on your success, congratulate के साथ ऑन आएगा, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। I will avail myself, avail, absent, ठीक है, ये सारे वर्ड, इंजॉय, ये सारे वर्ड आपको पता होना चाहिए अपने बाद रिफ्लेक्सिव केस लेते हैं अगर, क्योंकि ये सारे ट्रांजिटिव वर्ब है और ट्रांजिटिव वर्ब को अपने बाद ऑब्जेक्ट चाहिए। अब देखो इनके आई विल अवेल, अवेल क्या, कुछ पता ही नहीं है, ठीक है, तो ऑब्जेक्ट तो नहीं है। जब ऑब्जेक्ट ना हो तो आप इनका ग्रामर के हिसाब से इनको सही करने के लिए आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज कर सकते हो। तो आई का क्या बनता है, आई का माई सेल्फ बन जाता है, आई का माई सेल्फ बन जाता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरी पहली बात तो आपको ये पता लग गया, अवेल, एब्सेंट, एंजॉय, डिस्कस, ये सारे आपके क्या है मेरे भाई, ट्रांजिटिव वर्ब्स है जिनको अपने बाद ऑब्जेक्ट चाहिए। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है तो आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज कर सकते हो, तो आपने आई का माई सेल्फ लिख दिया। दूसरा, अवेल अपने साथ फिक्स PREPOSITION यूज करता है ऑफ, तो ये भी चीज ध्यान रखना। दोनों चीजें आपके क्लियर हो रही है, बिल्कुल अच्छे से आपको चीजें सीखने को मिलेंगी। आ जाइए, it is half past two by my watch होगा, क्या होगा, बाय माय वॉच होगा। सर ये बाय माय वॉच क्यों होगा? भाई ये by my watch, by my watch इसलिए होगा, जब भी आपको टाइम बताना होता है तो आप हमेशा बोलोगे बाय माय वॉच, ठीक है। जब भी आपको बताना मैं आया कार से तो आप बोलोगे बाय कार, कभी भी इनके बीच में आर्टिकल ये सब चीजें आपको नहीं लगानी, ठीक है। नेक्स्ट है she he she can cope with, भैया कोप अप विद नहीं होता, बहुत बड़ा है आपका एरर है, हमेशा होगा कोप विद।
इसका मतलब होता है टू हैंडल समथिंग, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, Ravi told his friend to buy car, to buy a car. अब देखो टोल्ड टू, भैया टोल्ड के साथ टू नहीं आएगा क्योंकि टोल्ड अपने साथ सीधा ट्रांजिटिव वर्ब है तो ऑब्जेक्ट लेगा। आपने, आपको पता ही होगा सेट टू कन्वर्ट होता है टोल्ड में और टोल्ड टू कुछ नहीं होता, ठीक है ना, तो इसलिए यहाँ पे टोल्ड टू नहीं होगा। ही इज एक्यूज्ड, एक्यूज के साथ भाई ऑफ PREPOSITION आता है। बोलते बोलते मैं थक चुका हूँ, आप लोगों को चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है मेरे भाई क्या, नेक्स्ट आता है आपका द पोएट डिस्क्राइब्ड। डिस्क्राइब्ड एक ट्रांजिटिव वर्ब है, इसको अपने बाद PREPOSITION नहीं चाहिए, सीधा ऑब्जेक्ट लेगी। डिस्क्राइब का मतलब ही होता है कुछ बताना, अबाउट का मतलब भी है बताना कि क्या चीज है, तो भैया डिस्क्राइब तो खुद ही बता रहा है तो अबाउट की जरूरत भी नहीं है। ऐसे सेंस में भी देख सकते हो आप। The atmosphere comprises of many inert gases also. Comprise, comprise के साथ कभी भी कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं आता, क्योंकि कंप्राइज का मतलब होता है कंसिस्ट ऑफ, कंसिस्ट के साथ ऑफ आता है, कंप्राइज के साथ नहीं आता। We disposed of our old furniture before moving to Mumbai. Disposed of, dispose के साथ ऑफ लगाना है तो ओ एफ वाला लगाओ, एक ऑफ लगाओ। देखो इस ऑफ का मतलब होता है कोई किसी के रिलेशन में है, कोई चीज हटा रहे हो, ये सब कोई बिलोंग करता है। इस ओ डबल एफ ऑफ का मतलब है मेरे भाई सेपरेशन, तो ये नहीं लगेगा यहाँ पर। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, अब ध्यान रखना बिल्कुल बात सही से, ठीक है। ही वॉज बेरेफ्ट, बेरेफ्ट ऑफ, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, बेरेफ्ट ऑफ होता है। ही एसेंटेड, एसेंटेड टू, देखो assented to, reported to, suggested to, ध्यान रखना, ठीक है। He assented to my proposal as it was very attractive. Class अच्छी लग रही हो तो भैया एक बार जरूर बता देना मेरे को, ठीक है। A large sign near the entrance warns the visitors to beware of, beware of bears, ठीक है, कि भैया जो साइन लगा हुआ है एंट्रेंस में वो बताता है, वो विजिटर को वार्निंग देता है कि भैया बच के रहना। बिवेयर मतलब होता है सावधान रहना, वेरी रहना, W A R Y, carry रहना, C H A R Y, vigilant रहना, सावधान रहना, केयरफुल रहना, बिवेयर रहना, किससे? बियर से, तो बिवेयर के साथ ऑफ आता है। The teacher was tense when he entered the class which comprise, अभी बताया मैंने कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं आता तो ऑफ नहीं आएगा। There is no rule regarding the length of a precise with relation to, with relation कुछ नहीं होता, हमेशा आप एक फ्रेज है वो यूज करो इन रिलेशन टू, ठीक है, in relation to. He is suffering, he is suffering with flu, मेरे भाई सफरिंग विद नहीं, सफरिंग फ्रॉम फ्लू होता है। ये ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो नेक्स्ट है हमारा ये सफरिंग के साथ फ्रॉम आ गया, आपको पता चल गया सफर फ्रॉम यूज करो। ही वांटेड टू, मैंने अभी बताया था गो हो, वॉन्ट हो, ठीक है, देखो यहाँ पे गो आ रहा है, गो हो, रीच हो, अराइव हो, कम हो, अगर इनके बाद होम वर्ड आ रहा है तो उससे पहले कोई भी PREPOSITION यूज नहीं होगा। तो टू हटा दोगे, यहाँ पे गो आ रहा है, ठीक है ना। He wanted to go home direct होगा एज ही वॉज सिक। ये हमारे 62 खत्म हो गए हैं, पूरी PLINTH To PARAMOUNT के PREPOSITION हमने खत्म करा दिए हैं, पार्ट ए पार्ट बी। आप इसको देख सकते हैं, कोई डाउट लगता है तो मुझसे पूछिए, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। जाते जाते मेरे भाई हमारा ग्रामर कोर्स है, पेड कोर्स है, मात्र बहुत ही कम पैसों में आप वो देखिए। उस ग्रामर कोर्स के साथ साथ आपको वोकैब कैसे पढ़नी है मैं बताऊंगा, आपको मेरी पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, मैं आपको नंबर दूंगा, आप मेरे से व्हाट्सएप पर डायरेक्ट बातें कर सकते हो, डाउट पूछ सकते हो। आजकल गाइडेंस की ही कमी है बच्चों में, ठीक है।
तो आपके लिए लास्ट में जाते जाते एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो हमारी जो ऐप है वो लॉन्च हो गई है VINAY KAKSHA नाम से, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड वाले, जो एंड्रॉयड बच्चे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं वो प्ले स्टोर पे जाके VINAY KAKSHA लिखेंगे तो आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, ठीक है ना। आप आईओएस वाले के लिए मैंने नीचे एक लिंक डाल दिया आईओएस वालों के लिए, तो वो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में जैसे आप VINAY KAKSHA लिखोगे तो ये आपका ऐसा स्क्रीन खुलेगा, आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। इसके बाद आप आ जाएंगे इस इंटरफेस में, ठीक है। जैसे आपके आगे ये इंटरफेस स्टार्ट होगा तो अगर ऐसा आपको कोर्स दिख जाएगा इंटरफेस खोलने के बाद, अगर नहीं दिखे तो आप नीचे स्टोर पे क्लिक कर लेना, फिर आपको ये कोर्स दिखाई दे जाएगा, ठीक है। ये कोर्स मेरे भाई आपका SSC, CGL, CGL mains, CPO, CDS, NDA, ठीक है, CHSL, MTS, जितने भी एसएससी के एग्ज़ाम है मेरे भाई, DSSSB वालों को बहुत अच्छे से कवर करेगा ये। DSSSB, PGT, PRT, जितने भी आपके एग्ज़ाम है, KVS आ रहा है, TGT है, जितने भी आपके टीचिंग के एग्ज़ाम है उनको इंग्लिश का मैंने एक ऐसा कोर्स बनाया है जिसमें टोटल 55 से 60 वीडियोस रहेंगी, ठीक है। अभी इसमें आपको फोर, 40 वीडियो शो होगी क्योंकि अभी कोर्स में मैं लाइव भी लूँगा, पांच सेशन मेरे साथ आप लाइव भी लोगे इसमें, ठीक है। और अभी भी मैं इसमें वीडियोस ऐड ऑन करता जा रहा हूँ, तो आप पढ़ते जाएंगे। जो भी आपको डाउट लगेगा, जो बच्चा इस कोर्स को लेगा वो मेरे से इस नंबर पे क्या करेगा, व्हाट्सएप पे अपने मेरे भाई डाउट्स भेजेगा, मैं उनको हाथों हाथ बता दूंगा। मैं आपको पूरा एग्जाम के लिए गाइड करूंगा, चाहे वो कोई सा भी आपका एग्जाम हो, CGL हो, कुछ भी होगा, जो ये कोर्स लेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मेरे भाई, इस कोर्स की वैल्यू आपको ट्रिपल नाइन दिख रही होगी, तो ट्रिपल नाइन इसकी वैल्यू नहीं है। वैसे कोर्स की वैल्यू मैंने ट्रिपल नाइन लगा रखी है, मगर अभी फर्स्ट हमारे 200 बच्चों के लिए मैंने डिस्काउंट ले रखा है, तो आपका जो कोर्स है तो टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा आपका। तो ये सेवन नाइन नाइन में, मात्र सेवन नाइन नाइन में आपको पड़ेगा, ठीक है। तो जिसको लेना हो वो ले सकता है। बाकी अपना यूट्यूब की वीडियोस आती रहेंगी, मैराथन्स आती रहेंगी, ठीक है। तो करते रहे। इंग्लिश ग्रामर के लिए बहुत बच्चे बोलते थे कि सर कैसे करें, बहुत दिक्कत आती है, तो उनके लिए मैंने कोर्स निकाल दिया, ठीक है। तो जल्दी आपका वोकैब का कोर्स भी आएगा, ये पेड कोर्स है, टेंशन मत लेना। यूट्यूब पे भी प्रॉपर क्लासेस होंगी। जिनको बेसिक में दिक्कत है, जो मीडिएटर लेवल में पहुंच गए हैं, जिनको नहीं समझ में आता हम कैसे तैयारी करें, ये उनके लिए कोर्स रहेगा, जिसमें आपकी पूरी इंग्लिश, सारी पार्ट ऑफ स्पीच, जितना भी आपकी पार्ट ऑफ स्पीच है, देखो इसमें आपका जितनी पार्ट ऑफ स्पीच है आपकी नाउन से लेकर एडवर्ब तक, preposition, fix preposition, syntax, clauses किसे कहते हैं, बेसिक सारी चीज़ें आपकी कवर हो रही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो गाइस अब मैं चलता हूँ, रेगुलर आपकी वीडियोस तो आती रहेगी यूट्यूब पे, ठीक है। किसी को कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, और मेरे से आपकी बात करवा देंगे, जो भी उठाएगा वो मेरे से आपकी बात कराई देगा, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.